नमस्कार, सिटी पोस्ट लाइव में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दिन भर की तमाम अहम खबरों के साथ मैं हूँ गौरव तिवारी। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर से। बिहार के छपरा के बनियारपुर थाना के धोबल के पास एक स्कूल वैन पर बिजली का हाईटेंशन तार गिर गया। इस हादसे में दो बच्चों की झुलसने से मौके पर ही मौत हो गई है, जबकि आधा दर्जन बच्चे और ड्राइवर गंभीर रूप से जख्मी बताए जा रहे हैं। वहीं इस घटना से पूरे इलाके में मातमी सन्नाटा पसरा हुआ है। लालू प्रसाद यादव के हाई प्रोफाइल साले के रूप में देश भर में चर्चित साधु यादव की याचिका सुप्रीम कोर्ट ने मंजूर कर ली है। आपको बता दें कि साधु यादव को वाई प्लस सुरक्षा मिली हुई थी, जिसे दो साल पहले हटा लिया गया था, जिसके खिलाफ साधु ने पहले पटना हाई कोर्ट फिर सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। साथ ही साधु यादव ने तत्कालीन बिहार के मुख्यमंत्री और लालू प्रसाद यादव पर आरोप लगाया था कि राजनीतिक द्वेष के कारण उनकी सुरक्षा हटा दी गई है। गौरतलब है कि साधु यादव पूर्व सांसद भी हैं और अपनी गरीब जनता दल सेकुलर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। इस नाते उन्हें केंद्र सरकार से सुरक्षा की दरकार है। चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद यादव को जमानत मिल चुकी है और वो पटना आ चुके हैं। वहीं रांची की सीबीआई कोर्ट ने लालू प्रसाद के वकील के सामने बेल ऑर्डर के लिए कई शर्तें भी रखी। लालू प्रसाद बेल के दौरान कोई भी राजनीतिक रैली नहीं कर सकते हैं, वहीं मीडिया से बात नहीं कर सकते हैं और जहाँ भी वो इलाज कराएँगे इसकी जानकारी उन्हें कोर्ट को देनी होगी। आरजेडी सुप्रीमो को अपने छह हफ्ते की अंतरिम जमानत के दौरान इन शर्तों का ख्याल भी रखना होगा। राजधानी पटना के फुलवारी शरीफ के रानीपुर इलाके में एक युवक की गोली मारकर निर्ममतापूर्वक हत्या कर दी गई है। जानकारी के अनुसार मृतक युवक का नाम सूरज बताया जा रहा है, जिसकी हत्या का आरोप शेखर नाम के युवक पर लगा है। हालाँकि अभी तक इस हत्या के कारणों का कुछ पता नहीं चल सका है। पुलिस मामले की जाँच में जुटी हुई है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राजगीर में एक महीने तक चलने वाले मलमास मेले का उद्घाटन किया। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ने कुंड परिसर में पूजा अर्चना कर मेले की शुरुआत की। वहीं इस मौके पर कई साधु संत भी मौजूद रहे। बिहार के सुपौल जिले के राघोपुर थाना पुलिस ने लोडेड देसी कट्टा के साथ दो लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें एक नाबालिग लड़का भी शामिल है। गिरफ्तार किए गए युवकों के नाम मुन्ना मंडल और 15 वर्षीय राजू कुमार है। फिलहाल पुलिस इस मामले में आगे की कार्रवाई में जुट गई है। बेगूसराय के बछवारा थाना क्षेत्र के गोनूचक ढाला के पास बछवारा से अपने घर जा रहे व्यवसायी की बाइक छीनने के दौरान लुटेरों ने गोली मार दी। जानकारी के अनुसार अपराधियों द्वारा व्यवसायी की बाइक और लगभग उन्नीस सौ रुपए की लूट भी की गई है। फिलहाल पुलिस इस मामले में छानबीन कर रही है।
सीबीआई ने बुधवार को पीएनबी के दो अरब डॉलर से अधिक के घोटाले मामले में चार्जशीट दायर की है। सीबीआई ने आभूषण कारोबारी मेहुल चौकसी और उसकी मालिकाना कंपनियों तथा अन्य व्यक्तियों सहित सत्रह अन्य के खिलाफ चार्जशीट दायर की है। आपको बता दें कि मुंबई में एक विशेष सीबीआई अदालत में चार्जशीट दायर किया गया है। चौकसी गीतांजलि समूह की कंपनियां तथा 16 अन्य के खिलाफ दर्ज एफआईआर से जुड़े चार्जशीट में एजेंसी ने आपराधिक साजिश, धोखाधड़ी तथा भ्रष्टाचार निरोधक कानून के प्रावधानों के तहत आरोप लगाए हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम खबरों की नई अपडेट्स के लिए आप लगातार बने रहे सिटी पोस्ट लाइव के साथ।